Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज चल रही है। तो हमारा coarse आधुनिक भारत के इतिहास में काफ़ी आगे पहुंच चुका है और आज जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है मराठा राज्य। हम लोग सीक्वेंस वाइज चल रहे हैं दोस्तों, जैसे जैसे आधुनिक इतिहास के जो चैप्टर आते हैं हम लोग सीक्वेंस वाइज उनको लेके चल रहे हैं। तो इसी क्रम में हमारा जो राज्य आता है मराठा राज्य आता है। अब देखिए मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात ये बताता हूँ, अक्सर स्टूडेंट क्या करते हैं, जो मराठा साम्राज्य का जो उसका आधार है, जो उसका बेस है, उसको वो लोग पढ़ना पसंद ही नहीं करते हैं, या फिर कह सकते हैं जो मराठा साम्राज्य पढ़ते हैं वो कर शुरुआत करते हैं शिवाजी से ही शुरू करते हैं। तो शिवाजी से भी पढ़ने की बहुत सारी चीज़ें हैं जो एग्जाम में जहाँ से फैक्ट बनते हैं, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो शिवाजी से भी पहले बहुत सारे क्वेश्चन हमारे सामने ऐसे आते हैं, बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ें हमको प्राप्त होती हैं। शिवाजी के वंशज कौन थे, शिवाजी किस वंश के हुए, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं हमको जाननी बहुत ही आवश्यक है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो अक्सर स्टूडेंट ये गलतियाँ कर देते हैं एग्जाम में, जिससे उनको ये क्वेश्चन नहीं आ पाते हैं। अब देखिए चलिए हम लोग शुरू करते हैं। मैं आप आज को बताता हूँ, जो देखिए हम लोग आज जो पढ़ेंगे मराठा साम्राज्य का जो आधार है, मराठा साम्राज्य किस तरीके से उसकी उत्पत्ति हुई है, जो शिवाजी के जो वंशज थे वो कौन थे, किस वंशज के थे, किस वंश के थे, उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगली वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे शिवाजी महाराज की। तो इस तरीके से हम क्रम वाइज क्रम चलेंगे। चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं आज मराठा राज्य के बारे में। देखिए मराठाओं के इतिहास को अच्छी तरह से समझने के लिए इसे दो चरणों में बांटा जा सकता है। मतलब बात करें मराठाओं की तो इनके इतिहास को समझने के लिए इसको दो भागों में डिवाइड कर लिया गया है। पहला चरण हम लोग देख लेते हैं। पहले चरण में हम लोग पढ़ते हैं सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से लेकर औरंगजेब की मृत्यु तक। मतलब 1707 ईस्वी में जैसे कि औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, तो एक पार्ट तो हम लोग इसकी मृत्यु तक पढ़ लेंगे। दूसरा पार्ट हम लोग पढ़ेंगे, दूसरा पार्ट देखिए हमारा कौन सा आ रहा है, दूसरा पार्ट हमारे पास आएगा उत्तरवर्ती मुगल काल। इसमें पेशवा वास्तविक शासक बन गए थे। चलिए हम लोग पहले प्रथम चरण की बात कर लेते हैं। देखिए सत्रहवीं शताब्दी से ले के उत्तरार्ध से लेकर औरंगजेब की मृत्यु तक, मतलब 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, तो यहीं तक हम लोग प्रथम चरण हम लोग यहाँ से पढ़ते हैं, यहीं तक हम लोग पढ़ते हैं। अब हमको इसमें क्या-क्या पढ़ना है देखिए, हम लोग प्रथम चरण में हम लोग पढ़ते हैं शिवाजी, शिवाजी के बाद आते हैं संभाजी, संभाजी के बाद आते हैं राजा राम, राजा राम के बाद आते हैं ताराबाई, ताराबाई के बाद आते हैं साहूजी और साहूजी के बाद आते हैं राजा राम द्वितीय। तो जितने भी ये शासक हुए हैं, जितने भी राजा हुए हैं मराठा साम्राज्य में, तो इनके बारे में हम लोग चरण जो अध्ययन करेंगे प्रथम चरण में हम लोग अध्ययन करेंगे। और देखिए अगर हम बात करें दूसरे चरण की, दूसरे चरण में देखिए उत्तरवर्ती मुगल काल, इसमें पेशवा वास्तविक शासक बन गए थे। मतलब कि जब मैंने आपको उत्तरवर्ती मुगल काल पढ़ाया था, कुछ ही 3 4 5 6 वीडियो से पहले मैंने आपको पढ़ाया था, तो मैंने आपको बताया था 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो भी शासक आते हैं उनको उत्तरवर्ती मुगल शासक कहा गया है।
तो जो हमारा दूसरा चरण मराठा साम्राज्य में आएगा तो यही उत्तरवर्ती मुगल कालों के जो काल, उसमें मुगल काल चल रहा था, उसी के साथ साथ मराठा साम्राज्य भी हमारा चलेगा। तो इस समय होता क्या है दूसरे चरण में, देखिए अभी तक तो यहाँ पर क्या होता था, छत्रपति का यहाँ पर राज चला, छत्रपति छत्रपति जो होते हैं उनका राज यहाँ पर चलेगा। लेकिन अब क्या होगा, जब दूसरा चरण यहाँ से शुरू हो जाता है, इसमें क्या होता है, उत्तरवर्ती मुगल काल, इसमें पेशवा वास्तविक शासक बन गए हैं। यहाँ छत्रपति थे, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, पेशवा आ जाते हैं, पेशवाओं को यहाँ से उदय होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से हम लोग अध्ययन करेंगे। दूस, दूसरा चरण में हम लोग अध्ययन करेंगे पेशवाओं का। अब देखिए पेशवा कौन कौन से हुए हैं, बालाजी विश्वनाथ, बाजीराव प्रथम, बालाजी बाजीराव, माधवराव, नारायण राव और बाजीराव द्वितीय। तो इतने सारे जो शासक हमको इनका अध्ययन करना है और साथ ही साथ में बहुत सारे युद्ध हुए हैं, हमको उनका भी अध्ययन करना है। तो बहुत ही हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक तो हर कोई जानता ही है कौन थे, शिवाजी मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे। याद रखना है आपको, काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे, ये थे शिवाजी। ठीक हो गया। अब देखिए कुछ यहाँ से फैक्ट बनते हैं, जब भी कूट वाले क्वेश्चन बनते हैं, जहाँ पर आपके सामने पाँच चार पाँच कूट कूट वाले क्वेश्चन बनते हैं, जैसे बताइए एक दो तीन, तीन चार पाँच, ऐसे करके कुछ क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। देखिए औरंगजेब के समय जब मुगल साम्राज्य का गौरव अपने चरमोत्कर्ष पर था, उस समय क्या होता है, तब शिवाजी के नेतृत्व में मराठों के उत्थान ने उसे गहरा आघात पहुंचाया था। देखिए जब औरंगजेब का शासन चल रहा था, औरंगजेब काफ़ी महान शासक हुआ था मुगल साम्राज्य का, तो जब होता क्या है, वह अपने चरम स्तर पर होता है अपने साम्राज्य के, जब वो काफ़ी शक्तिशाली हो जाता है, उसी समय शिवाजी के नेतृत्व में मराठों के मराठों का उत्थान हो चुका था। तो जैसे ही मराठों का उत्थान होता है तो इन शिवाजी ने मुगलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। और ये भी कहा जाता है कि औरंगजेब के पतन का कारण भी यही रहा था। और देखिए उसके बाद देखिए औरंगजेब को अपने शासन के अंतिम 25 वर्ष दक्कन में मराठों के साथ भीषण संघर्ष में बिताने पड़े थे। अब सोचिए जब एक शासक 25 साल एक ही जगह युद्ध करने में बिता देता है तो उसका क्या हाल हुआ होगा। तो इसी प्रकार से औरंगजेब को भी अपने शासन के अंतिम 25 वर्ष दक्कन में मराठों के साथ भीषण संघर्ष में बिताने पड़े। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बन सकता है एग्जाम में कि किस मुगल साम कि, किस मुगल शासक को 25 वर्ष दक्कन में मराठों के साथ भीषण संघर्ष में बिताने पड़े थे। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, औरंगजेब। इंपॉर्टेंट है, नोट करेंगे। फिर देखिए मराठों के विरुद्ध चलने वाला यह दीर्घ संघर्ष अंततः मुगल साम्राज्य के पतन का कारण सिद्ध हुआ। मतलब कि जिस देखिए मुगलों का जो संघर्ष मराठों के साथ चला था वो काफ़ी लंबा संघर्ष चला था। इसमें होता क्या है, मरा जो मुगल साम्राज्य था उसको इससे काफ़ी हानि होती है। मराठाओं ने मुगल शासकों को काफ़ी सारा नुकसान पहुंचाया है और मुगल काल का जो पतन होता है उसका एक महत्वपूर्ण कारण भी यही होता है, मराठाओं से जो उनका युद्ध लड़े गए थे जिस कारण से मुगलों को काफ़ी क्षति पहुंची थी। तो एक यह भी कारण माना जाता है मुगल साम्राज्य के पतन का। चलिए बढ़ते हैं आगे।
फिर देखिए कहा जाता है कि जो मराठा जो शासक थे वो काफ़ी परिश्रमी थे, काफ़ी लड़ाकू जाति, मतलब लड़ाकू जाति का मतलब क्या होता है, ये नहीं कि लड़ने मतलब ज़्यादा झगड़े हुआ झगड़ालू, झग, इसको हम झगड़ालू नहीं कह सकते हैं। लड़ाकू जाति का मतलब होता है वीर जाति। जैसे कि मैं आपको जब सिख साम्राज्य पढ़ा रहा था वहाँ पर भी ऐसे ही लड़ाकू नाम आया था, तो मैंने आपको वहाँ इसकी डिटेल बताई थी। तो उसी प्रकार से लड़ाकू से हम लोग अर्थ निकालेंगे वीर और दृढ़ परिश्रमी, मतलब अब हम कह सकते हैं कि दृढ़ परिश्रमी थे और साथ ही साथ में बहुत ही वीर लोग थे। अब देखिए हम लोग अगर बात करें कि जो मराठा लोग थे उनको दृढ़ परिश्रमी तथा लड़ाकू जाति, मतलब ऐसी क्या कंडीशन रही थी कि वो इतने परिश्रमी और इतने वीर योद्धा बन गए थे। तो उसमें ये कहा जाता है कि महाराष्ट्र की ऊबड़ खाबड़ भौगोलिक स्थिति तथा वहाँ की जलवायु ने ही मराठों को दृढ़ परिश्रमी और लड़ाकू जाति का बनाया था। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा कि मराठों को दृढ़ परिश्रमी और लड़ाकू जाति किस परिस्थिति ने बनाया था। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र की ऊबड़ खाबड़ भौगोलिक स्थिति और वहाँ की जलवायु ने। ठीक है, उसके बाद देखिए rise of the Maratha power पुस्तक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पुस्तकें काफ़ी बार पूछी जाती हैं इतिहास से संबंधित, तो मराठाओं से संबंधित ये पुस्तक लिखी गई है महादेव गोविंद राणाडे, राणा राणा जी ने। तो आपको याद रखना है कि rise of the Maratha power पुस्तक किसने लिखी है, महादेव गोविंद राणाडे ने। तो ठीक है, फिर देखिए जदुनाथ सरकार और जी एम जी एस सरदेसाई और राणाडे जैसे इतिहासकारों के अनुसार मराठा राज्य का उत्थान, मतलब जो मराठा राज्य के उत्थान का जो परिणाम था वो क्या था। देखिए मतलब हम कह सकते हैं कि जो ये हमारे इतिहासकार हुए हैं इनके अनुसार मतलब क्यों मराठा साम्राज्य का परिणाम, मतलब मराठा साम्राज्य का उत्थान होना किस कारण से हुआ, वो कारण क्या रहा होगा। तो देखिए औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीतियाँ, मतलब कि औरंगजेब था उसकी जो हिंदू विरोधी जो नीतियाँ थी उस टाइम पे, उसका भी एक कारण रहा था कि जो मराठा साम्राज्य का उत्थान हुआ था। फिर देखिए यहाँ पर एक हमारे पास लेखक आते हैं, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इनको बहुत कम बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन हमेशा से बनते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी बार बन चुका है दोस्तों ये वाला, तो आपको याद रखना है। चलिए ठीक है, और ये पुस्तक भी कई बार एग्जाम में पूछ ली गई है, आपको याद रखनी है। फिर हम लोग बात करते हैं ग्रांट डफ की। इन्होंने यह लिखा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि ऐसा किसने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ था। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ग्रांट डफ ने। चलिए ठीक है, आगे देख लेते हैं। तो देखिए भक्ति आंदोलन के संतों जैसे ज्ञानेश्वर, एकनाथ, तुकाराम, रामदास की शिक्षाओं ने मराठा के उदय में सहयोग दिया। कि मतलब जो ये भक्ति आंदोलन उस समय चला था, ज्ञानेश्वर हो गए, एकनाथ हो गए, तुकाराम हो गए, रामदास हो गए, ये भक्ति आंदोलन के संत थे, इनकी शिक्षाओं से भी बहुत हेल्प मिली थी मराठा साम्राज्य के उदय होने में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
दोस्तों आज का जो हमारा चैप्टर है ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है, क्योंकि बस हम लोग इसमें बेसिक जानकारी प्राप्त करेंगे। आज हम लोग किस प्रकार से मराठा साम्राज्य का उदय होता है इसी चीज़ का हम लोग अध्ययन करेंगे। अगली वीडियो जो आएगी शिवाजी से आएगी, शिवाजी महाराज से आएगी, तो वो वीडियो उसमें आपको काफ़ी सारे फैक्ट मिलेंगे, काफ़ी सारी जानकारियाँ मिलेंगी और वीडियो भी काफ़ी वो लंबी हो सकती है। इस बार जो मराठा साम्राज्य है इसे काफ़ी सारे पार्ट बनेंगे, क्योंकि बहुत बड़ा साम्राज्य है ये। चलिए ठीक है, फिर देखिए दक्कन की दक्कन की तत्कालीन राजनीतिक स्थिति भी मराठों के उत्थान में सहायक हुई थी। दोस्तों ये क्वेश्चन तब बनते हैं जब आपसे कहा जाता है कि बताइए इनमें से मराठाओं के संबंध में कौन-कौन से कथन सही हैं, तो आपके सामने कुछ ऐसे ही ऑप्शन रख दिए जाते हैं। तो अगर आपको याद हैं ये सब चीज़ें तो आप कर सकते हैं कि दक्कन की तत्कालीन राजनीतिक स्थिति भी मराठों के उत्थान में सहायक हुई थी। मतलब कि जिस प्रकार से उसमें दक्कन में राजनीतिक स्थिति चल रही थी उस राजनीतिक स्थिति का मराठाओं ने फ़ायदा उठाया था, जिस कारण से उनको सहायता मिली मराठा साम्राज्य को खड़ा करने की। चलिए ठीक है, हम लोग अब देखिए हम लोग आ गए हैं मराठों के प्रारंभिक इतिहास पर। हम लोग एक नज़र डालते हैं कि शिवाजी से पहले जो भी जो भी इनके वंशज रहे थे वो क्या थे, उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहले जो हमको नाम प्राप्त होता है वो यहाँ से प्राप्त होता है सज्जन सिंह से। हम लोग शुरुआत कर रहे हैं सज्जन सिंह से, लेकिन उससे पहले एक चीज़ हम लोग और जान लेते हैं। देखिए शिवाजी के आदि पूर्वज मेवाड़ के सिसोदिया वंश के थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अभी देखिए यहाँ पर किस प्रकार से बच्चों को फंसाया जाता है वो भी मैं आपको भी बताऊंगा। फिलहाल अभी आपको ये याद रखना है कि शिवाजी के आदि पूर्वज मरा मेवाड़ के सिसोदिया वंश के थे। आपको नाम याद रखना है, मेवाड़ भी नाम याद रखना है और साथ ही साथ में सिसोदिया वंश भी आपको याद रखना है। हम लोग चलिए शुरुआत करते हैं सज्जन सिंह से कि सज्जन सिंह जो थे शिवाजी के पूर्वज हुए होंगे, तो वहीं से हम लोग शुरुआत करते हैं, वहीं से हमको जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। इसके बाद देखिए एक नाम हमको और प्राप्त होता है उग्रसेन का। अब देखिए जो यह उग्रसेन थे, इन उग्रसेन के हमको दो पुत्र प्राप्त होते हैं। उन दो पुत्रों का नाम क्या है, देखिए उग्रसेन के दो पुत्र हुए हैं। हम लोग बात कर रहे हैं शिवाजी के वंशजों की, जो कि सिसोदिया वंश के थे और मेवाड़ के यहाँ रहने वाले थे। तो उग्रसेन के दो पुत्र हुए, देखिए ध्यान से सुनिएगा, यहीं से शुरुआत हो रही है, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। उग्रसेन के दो पुत्र हुए, पहले पुत्र का नाम हुआ कर्ण सिंह, दूसरे पुत्र का नाम हुआ शुभकर्ण। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पहले पुत्र का नाम कर्ण सिंह, दूसरे पुत्र का नाम शुभकर्ण। अब देखिए जो यह शुभकर्ण था, इस शुभकर्ण के पौत्र जो थे वो थे पौत्र वो थे बालाजी भोसले। तो यहीं से देखिए शुभकर्ण के साथ ही देखिए क्या होता है, शुभकर्ण के जो पौत्र थे वो थे बालाजी भोसले। और यहाँ से एक ही जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है वो क्या बनता है, जो शुभकर्ण हैं इनके जो आने वाले वंशज हैं वो कहलाए भोसले। देखिए अभी तक ये थे सिसोदिया वंश के थे, मैंने आपको बताया ना स्टूडेंट में किस तरह से एग्जाम फंसाया जाता है। देखिए अगर आपसे क्वेश्चन ऐसा बनेगा कि शिवाजी के आदि पूर्वज किस वंश के थे, तो आपको याद रखना है शिवाजी के आदि पूर्वज सिसोदिया वंश के थे। अगर आपसे ये पूछा जाता है शिवाजी किस वंश के थे, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, शिवाजी जो थे भोसले वंश के थे। तो देखिए यहाँ से दो चीज़ें अलग अलग हैं, आपको अलग अलग तरीके से याद रखनी है।
चलिए ठीक है, तो शुभकर्ण जो, और यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो भोसले वंश की शुरुआत होती है मराठा साम्राज्य में वो किस शासक के बाद होती है, तो आपको नहीं नाम याद रखना है शुभकर्ण, जो शुभकर्ण के वंशज ही भोसले कहलाए थे। अब देखिए शुभकर्ण का एक पुत्र होते हैं बालाजी भोसले, और इनके भी दो पुत्र हुए, एक पुत्र का नाम हुआ मालोजी, दूसरे पुत्र का नाम हुआ बिठोजी। अब देखिए यहाँ से बस थोड़े थोड़े सी चीज़ें जानकारी हमको प्राप्त होती है, उनके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे, ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे हम, और डीप जाने जैसा कुछ है भी नहीं, बस जो चीज़ें पूछी जाती हैं उन्हीं के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो बालाजी भोसले हुए, उनके भी दो पुत्र हुए, पहले पुत्र का नाम क्या हुआ मालोजी और दूसरे पुत्र का नाम क्या हुआ बिठोजी। अब देखिए मालोजी के भी एक पुत्र हुए जिनका नाम हुआ शाहजी। तो देखिए यहाँ से कहानी स्टार्ट होती है। शाहजी कौन थे? शाहजी कौन थे? शाहजी शिवाजी के ही पिताजी थे। तो देखिए यहीं से कहानी शुरू होनी स्टार्ट हो गई है शिवाजी की। देखिए मालोजी के पुत्र कौन थे? शिवा शाहजी। अब देखिए शाहजी की अगर हम लोग बात करें, अब देखिए एक चीज़ पहले यहाँ से हम लोग और नोट करेंगे, जो यह हमको नाम प्राप्त होते हैं मालोजी और दूसरा नाम क्या प्राप्त होता है बिठोजी। तो ये जो थे ये लखुजी जाधव, ये लखुजी जाधव कौन थे? लखुजी जाधव कौन थे, इनके बारे में पहले हम लोग थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। तो लखुजी जाधव थे, सिंह खेड़ नाम का एक स्थान था। क्या नाम था? सिंह, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ताकि आपको नोट करना हो तो लिख सकते हैं। सिंह, सिंह, सिंह खेड़, देखिए सिंह खेड़ नामक एक स्थान था, इसी स्थान के यह जागीरदार थे। अब देखिए मालोजी और बिठोजी जो थे इनको अपने जीवन यापन करने में काफ़ी सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। इस कारण से क्या करते हैं, मालोजी और बिठोजी लखुजी यादव के अंगरक्षक बन जाते हैं। ठीक हो गया, ये इनके अंगरक्षक बन गए हैं। लेकिन उसी समय क्या होता है, मालोजी को एक पुत्र प्राप्त हो जाता है, पुत्र की प्राप्ति होती है। अब ये क्या करते हैं, अपने पुत्र का नाम रखते हैं शाहजी। तो फिर यही जो शाहजी होते हैं ये क्या करते हैं, लखुजी जाधव की एक पुत्री होती है जीजाबाई। लखुजी जाधव की एक पुत्री होती है जिसका नाम होता है जीजाबाई। ये मालोजी के जब पुत्र होते हैं शाहजी, इनके ही पुत्र की शादी लखुजी यादव की पुत्री जीजाबाई से हो जाती है पाँच नवंबर सोलह सौ पाँच ईस्वी में। तो देखिए यहाँ से हम लोग ने बात कर ली है, शिवाजी के माता पिता यहाँ पर आ चुके हैं। देखिए अब देखिए यहाँ से एक चीज़ और जानेंगे, तो आप देखिए यहाँ से क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकता है आपके सामने। जीजा जी, जीजाबाई जो थी उसके पिता का क्या नाम था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? लखोजी जाधव। काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि जीजाबाई के पिता का नाम क्या था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? लखोजी जाधव। और शाहजी के पिता का क्या नाम था? मालोजी। शाहजी, मालोजी और जो बिठोजी थे वो क्या थे? लखोजी जाधव के यहाँ क्या थे? अंगरक्षक, अंगरक्षक की नौकरी करते थे। लेकिन बाद में इन्होंने क्या किया था, इन्होंने अंगरक्षक की नौकरी भी छोड़ दी थी। इन्होंने काफ़ी सारी नौकरी करते रही, कभी-कभी इन्होंने कृषि भी की थी, फिर इन्होंने अंगरक्षक का काम पर कर लिया था।
बाद में ये इन्होंने मालोजी ने क्या किया था, खुद ही के अपने घोड़े तथा सैनिक रख लिए थे और अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर ने इनको सेना में भर्ती कर लिया था और उन्होंने पूना सूपा की जागीर दे दी और जिससे जो सिंहखेड़ नामक स्थान थे वहाँ की जागीर, जैसे जो हमारे कौन थे, लखोजी जादव, कहाँ के, सिंहखेड़ नामक जो स्थान थे वहाँ से भी जागीर इनको प्राप्त हो जाती है। किससे, मलिक अंबर से जा, जागीर प्राप्त हो जाती है। तो 1605 ईस्वी में शाहजी का विवाह जीजाबाई से हो जाता है और जीजाबाई लखोजी जादव की पुत्र थी, जो मैंने आपको बता दिया है। 1620 ईस्वी में क्या होता है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, फिर आगे की चर्चा हम लोग आगे करते हैं। तो देखिए 1620 ईस्वी में क्या होता है, मालोजी की मृत्यु हो जाती है और मालोजी की मृत्यु के बाद शाहजी उत्तराधिकारी बन जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि शाहजी मालोजी की मृत्यु के बाद शाहजी उनके उत्तराधिकारी कब बने थे, वो बने थे 1620 ईस्वी में। देखिए अभी तक जो ये आ रहे हैं ये सिर्फ किसी के अधीन काम कर रहे हैं। अभी जो मालोजी थे वो मलिक अंबर के अधीन काम कर रहे थे, तो मालोजी की मृत्यु के बाद शाहजी उत्तराधिकारी बनते हैं। फिर देखिए 1620 ईस्वी में लखोजी जादव की मलिक अंबर से कुछ लड़ाई जैसी मनमुटाव जैसा हो जाता है, जिससे शाहजी जहांगीर की सेवा में चले जाते हैं। आप देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है कि 1620 ईस्वी में लखोजी जाधव की मलिक अंबर से थोड़ी दुश्मनी टाइप की जाती है, जिससे शाहजी क्या करते हैं, मतलब लखोजी जाधव की 1620 ईस्वी में मलिक अंबर से थोड़ी सी मतलब अनबन हो जाती है, लेकिन शाहजी क्या करते हैं, जहांगीर की सेवा में, इस कारण से जहांगीर की सेवा में चले जाते हैं। अब देखिए इस कारण से क्या होता है, यहाँ से एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्या बनता है कि यह प्रथम मराठा शासक हुए जो पहली बार मुगलों की सेवा में गए थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रथम मराठा शासक कौन हुए जो कि मुगलों की सेवा में गए थे, तो उसका उत्तर क्या हो जाएगा, शाहजी। या फिर ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, जहांगीर की सेवा में आने वाले पहले मराठा कौन थे, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, शाहजी। तो यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया है। अब देखिए जहांगीर ने ही सर्वप्रथम इनको उमरा वर्ग में शामिल किया था, किसको, शाहजी को। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि शाहजी को सर्वप्रथम उमरा वर्ग में शामिल किसने किया था, तो वो किया था जहांगीर ने। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि शाहजी को उमरा वर्ग में शामिल किसने किया था, वो किया था जहांगीर ने। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे, हम लोग बनाते हैं भूमिका किसकी, शिवाजी की। चलिए तो देखिए इसके बाद हमको एक युद्ध मिलता है जहाँ पर एक युद्ध होता है, उसका नाम है भातवाड़ी या फिर कह सकते हैं कि मारवाड़ी का युद्ध। 1624 ईस्वी में यह युद्ध हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, आपको याद रखनी है कि भातवाड़ी का युद्ध कब हुआ था। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 1624 ईस्वी में। और यह किनके मध्य हुआ था, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। मुगलों व अहमदनगर के बीच में यह युद्ध होता है। अब हम लोग बात करते हैं कि इस युद्ध में मुगलों की तरफ से कौन-कौन से थे। देखिए मुगलों की तरफ से महावत खां था, परवेज था और बीजापुर की पूरी सेना मुगलों की तरफ से थी। और साथ साथ में लखोजी जादव, लखोजी जादव कौन थे, जीजाबाई के कौन थे, जीजाबाई के पिता थे लखोजी जादव, जो कि मुगलों की तरफ से थे। अब देखिए अहमदनगर की साइड से कौन था, अहमदनगर की साइड से मलिक अंबर और साथ में शाहजी। ये शाहजी कौन थे, शाहजी जिन-, जिनका विवाह जीजाबाई से हुआ था। और जीजाबाई कौन थी, जीजाबाई लखुजी जाधव की पुत्री थी। तो देखिए यहाँ से ये लोग आमने सामने बिल्कुल आ गए हैं, एक दूसरे के विपरीत युद्ध करते हैं। तो मुगलों व अहमदनगर के बीच यह युद्ध होता है। किन किन शासकों इनमें शामिल थे, कौन कौन शासक इसमें शामिल थे, मैंने आपको बता दिए हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है, अहमदनगर की इस युद्ध में हो जाती है जीत। अहमदनगर की इस युद्ध में जीत हो गई है। तो ये एक युद्ध हुआ था भातवाड़े का युद्ध। यहाँ से क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि भातवाड़े का युद्ध कब हुआ था? सोलह सौ चौबीस ईस्वी में हुआ था। अहमदनगर की तरफ से कौन थे? मलिक अंबर और शाहजी। और मुगलों की तरफ से कौन से? ये चार शासक यहाँ पर से हमको प्राप्त होते हैं। मुगल व अहमदनगरों के बीच में यह युद्ध हुआ था। देखिए फिर क्या होता है, कुछ टाइम के बाद ही शाहजी की मृत्यु हो जाती है। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में शाहजी की हो जाती है मृत्यु। ये एक आखेट करने गए होते हैं, शिकार करने के लिए जाते हैं, उसी टाइम पे क्या होता है, घोड़े से गिरकर इनकी चोट लगने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी डेट आपको याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है। तो देखिए यहाँ तक हमने बात कर ली है, शाहजी तक हमने आज बात कर ली है। शाहजी कौन हुए हैं? शाहजी शिवाजी के पिताजी थे। शाहजी और जीजाबाई के जो पुत्र हुए हैं वो हुए शिवाजी। क्वेश्चन दोस्तों यहाँ बनता है कि शिवाजी के पिता का नाम क्या था? शाहजी। और शिवाजी के माता का नाम क्या था? जीजाबाई, जिनके बारे में मैंने आपको पहले बता दिया है। तो यहाँ से देखिए एक भूमिका बन गई है शिवाजी किस प्रकार से, शिवाजी के जो वंशज थे वो किस प्रकार से पहले सिसोदिया के वंश के थे, बाद में किस प्रकार से शिवाजी भोसले वंश के होते हैं, जो भी इसमें गुत्थी आती है हमने इस वीडियो के माध्यम से आपको समझा दी है। तो आपको आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि सिसोदिया वंश के तो वो लोग थे, बाद में वो लोग भोसले वंश के कैसे हुए, तो इस प्रकार से वो भोसले वंश के हुए थे। तो दोस्तों आज हमने बात कर ली है शाहजी की। कल हम लोग अगली जो वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे वो करेंगे शिवाजी की। शिवाजी के बारे में जो जो फैक्ट बनते हैं एग्जाम में सारे के सारे हम लोग कवर करेंगे एक वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत जल्दी हमारी अगली वीडियो आएगी, तब तक के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।